देश का बीमा नियामक एड़ा इंदिनों खोब हरकत में है। देश का बीमा उतपाद और राइडर लाँच करने की मनजूरी दी है। मिलने से बीमा कंपनिया जरूरत के हिसाब से उपयोगी और आकर्शक उतपाद लाँच करेंगी। कुरोना महामारी ने स्वास्थ बीमा के महत्त को बख्भू भी समझा दिया है। सरकारी ठिंक टैंक नीती आयोक की रिपोर्ट बताती है कि भारत में 42 करोड आबादी के पास कोई स्वास्थ बीमा प्लान नहीं है। यानी देश के कुल आबादी का करीब 30% ऐसे लोगों को स्वास्थ बीमा के दाइरे में लाने में यूज और फाइल की नीती कारगर साबित हो सकती है। इडा ने स्वास्थ बीमा में कुछ गंभीर बीमारियों की परिभाशा नए सिरे से तैं की है। इससे बीमा दाओं के खारिज होने की आशंका कम होगी, बीमा क्लेम मिलने में आसानी होगी। साथी बीमा कंपनियों को भी इस बारे में सपश संदेश मिलेगा कि गंभीर बीमारियों से जुड़े कवर में किन बीमारियों को शामिल किया जाना है। बीमा नियामक ने सरकार की ओर से संचालित प्रधान मंतरी जीवन जोती बीमा योजना में बीमा कम्पनियों की भागेदारी बढ़ाने के लिए पुंजिगत जरूरतों से जुड़े मानकों में धील दी है इससे बीमा कम्पनिया जीवन जोती योजना के तहट कई और पॉल्सियों की पेशकश कर पाएंगी इससे समाज के निशले तबके के लोगों को वित्तिय सुरक्षा मोहिया कराने में मदत मिलेगी देश में फसल बीमा योजना लंबे अर्से से चल रही है लेकिन इसका लाब उठाने वाले किसानों की संख्या कम है अब इडा ने फसल बीमा की पेशकश करने वाली साधारन बीमा कम्पनियों के लिए सॉल्वेंसी मर्जिन यानि संपत्ति देंदारी अनुपात को घटा दिया है Solvency Margin बीमा कंपनी की वित्तिय सेहत का प्रमुक संकेत है इस फैसले से बीमा कंपनियों के हाथ में 1400 करोड रुपए की नगदी आएगी और कंपनिया इसका इस्तमाल नए किसानों तक पहुँचने में कर सकती है इड़ा की ये पूरी कवायत देश में बीमा की पहुँच बढ़ाने के लिए किये गए सुधारों की गड़ी का हिस्सा है मनिनायन के लिए देविंद शर्मा